Hello everyone, welcome to my channel SHIKSHACORNER। तो आज के इस वीडियो में हम एक नए चैप्टर के साथ semester third BA political science semester third के कोर फाइव में ये चैप्टर है, ठीक है। ये विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में जो BA political science semester third है उसमें कोर फाइव में चैप्टर है। जो कोर फाइव में हमारा public administration, अगर public administration अगर अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अगर अलग-अलग कोर में है तो कोई बात नहीं। अगर आपको new public administration के बारे में जानना है और उसका नोट्स चाहिए तो यहाँ पर आपको वो मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आप new public administration को सर्च करके यहाँ तक आए तो आप एक स-, आप सही जगह पहुँचे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक ब्रीफ, एक मतलब एक नोट्स, एक परफेक्ट नोट्स दे दे रहा हूँ। और क्या है कि इसके साथ यहाँ पे मैं थोड़ा इसका ब्रीफ डिस्कशन कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि आपको वो चीज़ दिमाग में आ जाए कि एक्चुअली में नोट्स में है क्या, ठीक है। New public administration है क्या, इसको हम समझते हैं, ठीक है। जैसे कि public administration जो आपका पहले था, ठीक है, यहाँ पर हम आगे देखेंगे हमें समझ में आ जाएगा। तो उसमें कुछ चेंजेस ला के, ठीक है, उसमें जितने सारे, जैसे फर्स्ट लाइन में ही आपका लिखा हुआ है इंस्टेबिलिटी था, कन्फ्यूज़न था, टर्बुलेंस था, उसको थोड़ा चेंज करके उसको थोड़ा, ठीक है, एक न्यू थॉट उसमें डाल लाया गया और उसमें ट्रेडिशनल है ना, चेंजेस द ट्रेडिशनल कंटेंट्स, और उसको क्या एक न्यू डायरेक्शन, एक पर्पस दिया गया, उसी को हम पढ़ेंगे new public administration में, है ना। तो आपको समझ में आ गया ये हमारा, मेरे टारगेट भी और मेरे टारगेट भी और कौन है अभी, semester BA political science semester third core five public administration में जो सेकेंड चैप्टर है new public administration वो है ना। और भी जितने सारे यूनिवर्सिटी हैं उसमें जो जितने सारे पब-, new public administration जिनको पढ़ना है वो यहाँ पर आप, आप स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर नोट्स है, सबसे पहले कोई भी कभी भी हम आंसर लिखते हैं या नोट्स बनाएंगे तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन, ठीक है, कि new public administration है क्या, उसके बारे में भी हम आगे धीरे धीरे टॉपिक बाय टॉपिक हम पढ़ेंगे। उसके जो भी एग्जाम में जैसा क्वेश्चन आएगा तो इंट्रोडक्शन को लिखेंगे और जो टॉपिक है उसको हम लिखेंगे और कंक्लूजन लिखेंगे, हमारा खत्म हो जाएगा, है ना। चलिए, तो periods of turbulence, instability and confusion are often seen in history to produce new thoughts, ठीक है। अब हम हिस्ट्री में देखें, क्या देखें कि टर्बुलेंस, कुछ भी, कोई भी चीज़ अगर थाट आता है तो उसमें कुछ इंस्टेबिलिटी होता है, कोई कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो उसमें एक न्यू थाट को डाल के, न्यू थाट को डाल के उसको, ठीक है, और ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल मतलब कि जो पहले जो चीज़ था, जैसे public administration तो पहले से था, ठीक है, तो उसमें कुछ चैलेंज, उसको चैलेंज करके, ठीक है, और उसमें अच्छा बनाने की चाह से उसको क्या करते हैं, मतलब एक नए डायरेक्शन में ले जाते हैं। तो उसी को हम यहाँ पर अभी देखेंगे new public administration, है ना। In the late nineteen sixties during the period of instability and turbulence in America, ठीक है, अभी हम अमेरिका का ही बात करेंगे, ये चीज़ है। Some of the best American scholars pioneer, ठीक है, a new movement in America public administration which came to be known as new public administration, ठीक, ये था एक्चुअली में अमेरिकन public administration, ठीक है, जो न्यू स्कॉलर्स थे, बेस्ट स्कॉलर्स थे, है ना, वो सब क्या किए, मतलब कि एक मूवमेंट चला, एक न्यू मूवमेंट चला है अमेरिकन Public Administration, ठीक है, उसी को नाम दिया गया New Public Administration. अब हम देख रहे हैं rise of new public administration. Actually में जो Public Administration तो था, तो यहाँ पर एक नया Public Administration कैसे चल रहा है, ठीक है, कैसे होने लगा। तो अब देखते हैं यहाँ पे the young scholars although nurtured and schooled in the era of positive government every actually sensitive to the falling sorry failing of American democracy, ठीक है, मतलब कि New Public Administration, जो Public Administration था उससे क्या होता है, जैसे कि हम जान रहे हैं कि उसमें कुछ कन्फ्यूजन था, ठीक है, कुछ त्रुटियां थी, ठीक है, तो उससे क्या हो रहा था कि government जो है अमेरिकन डेमोक्रेसी थोड़ा फेल कर जा रहा था, ठीक है, तो उसी को चेंज करने के लिए जो स्कॉलर्स लोग थे वो म-, मतलब कि यहाँ पर देखेंगे कि मीटिंग बुलाएंगे, ठीक है, अलग अलग रिपोर्ट देंगे, ठीक है, ताकि क्या करें उसको एक नया Public Administration बनाया जाए, उसमें क्या क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, उसी को यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो the scholars gathered at Minnowbrook, ठीक है, तो जितने सारे स्कॉलर्स थे वो कहाँ, मिनोब्रुक द यूएसए में गैदर्ड होते, जमा होते under the patronage of Dwight Waldo, ठीक है, ड्वाइट वाल्डो के संरक्षण में ऐसे बोल सकते हैं हम, है ना, और challenge the orthodox public administration, ठीक है, जो पुराने प्राचीन जो Public Administration थे उसको क्या किया, उसको क्या करते हैं, चैलेंज करते हैं, ठीक है। It was during this period when the young scholar distinctly demanded restoration of values and public purpose in government, ठीक है, मतलब यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर मेन चीज़ है कि पब्लिक का जो इंटरेस्ट है, है ना, पब्लिक का इंटरेस्ट है और पब्लिक के वेलफेयर के लिए, यही सब चीज़ के लिए government को मतलब कि इसमें रीस्टोर करना चाहिए, मतलब अच्छे से करना चाहिए, ठीक है। इसी के लिए मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक नया Public Administration का डिमांड हो रहा है या बन रहा है ना। The major landmarks in the rise of rise and growth of new public administration are as follows, ठीक है, किस तरह से था लैंडमार्क थे, जितने सारे अभी यहाँ लैंडमार्क है इसको हम अभी आगे, आगे में नेक्स्ट पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ देख लेते हैं द हनी रिपोर्ट है, ठीक है, और भी देखिए क्या क्या है, फिलाडेल्फिया कॉन्फ्रेंस है, ठीक है, उसके बाद क्या है, मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस है 1968 में, है ना, publication of toward, publication of, ठीक है, अब यहाँ कुछ बुक्स है जैसे कि toward a new public administration Minnowbrook perspective by Frank Marini. उसके बाद क्या है पब्लिकेशन क्या है, public, public administration in a time of turbulence, है ना, बाय ड्वाइट वाल्डो इन 1971, ठीक है। कुछ बुक्स भी पब्लिश्ड हुए थे इस, इसको लेके रिलेटेड, है ना। तो दो बुक यहाँ पे है, यहाँ पर ये तो पब्लिकेशन है, ये अलग चीज़ है। यहाँ पर अब देखते हैं हम, दो बुक यहाँ पे है पब्लिश्ड हुए थे, क्या क्या, toward a new public administration, ये मीनो ब्रुक्स है जो कि आपका फर्स्ट में 4 नंबर में दिया हुआ है, है ना, By Frank Marini and public administration in the time of turbulence, ठीक है। ये जो है कि जो public administration का जो कॉन्सेप्ट है ना, new public administration, उसको बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिला। जैसे कि हम जानते हैं कि कोई भी चीज़ हम मान के चलो अभी अगर किसी को पॉपुलैरिटी चाहिए तो वो क्या करेगा, या तो कोई वीडियोस बनाएगा वो वायरल हो गया, या तो आप बुक्स भी लिख सकते हैं, अगर बुक्स भी वायरल हो गए तो उस समय के टाइम में तो क्या कर सकते थे लोग उस समय के टाइम में, यही कि बुक्स उसके उस पर बुक्स लिख दिए ताकि वो चीज़ जो है अब new public administration सबको समझ में आए उसको पढ़ के, है ना। तो उससे जो ये जो दो बुक है उसी से क्या हुआ कि जितने सारे जो कॉन्सेप्ट है new public administration का सबको समझ में आया, है ना। तो समझ में आ गया हमें। अब आगे देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि हम एक एक करके सारे टॉपिक को डिस्कस करेंगे। The Honey report on higher education for purpose service 1961 बहुत ईजी है, ठीक है। इसको आप खुद से भी अगर पढ़िएगा तो वही चीज़ें आपको समझ में आ जाएगा कि हनी रिपोर्ट में है क्या, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है कि इन 1966, ठीक, 1966 में an affiliate of American Society for Public Administration, ठीक है, पूछता है, किससे पूछता है, मतलब कहता है public professor John C Honey को, ठीक है, जो कि कहाँ के ये सायराकाउस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, ठीक है, to undertake an evaluate study, मतलब कि एक स्टडी कराने के लिए public administration के बारे में, है ना। अब आगे देखते हैं, Honey report submitted in 1967 एक significant is significant in the sense that this it disclose the true state of health and discipline of public administration. मतलब सिंपल है कि यहाँ पर क्या है कि जो ये हनी रिपोर्ट था इसमें क्या है एक सिग्निफिकेंट साबित हुआ, ठीक है, कि हनी रिपोर्ट के कारण कि इससे क्या है ना कि लोग क्या बोलते थे, यहाँ देखिए disclose the true state of health of discipline of public administration, ठीक है, मतलब public administration का क्या डिसिप्लिन है ये सब चीज़ को समझाया गया, ठीक है। तो ये हनी रिपोर्ट्स है, ठीक है। अब क्या हनी रिपोर्ट सजेस्ट है, क्या सजेस्ट करता है, the scope of study of the subject should be broadened and it should be linked with the government processes. मतलब क्या है कि अगर कोई पब्लिक है, जैसे कि अभी हमें हम लोग हैं तो हमें जैसे पीआईबी है आपका जो है, ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या पता चल जाता है, वेट, ठीक है, जैसे कि अभी कोई भी government पॉलिसीज आता है, अभी का हम प्रेजेंट का बात कर रहे हैं, तो हमें पता चल जाता है ना कि उनका ऑफिशियल साइट से कि ये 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 चीज़ आने वाला है, ये स्कीम आने वाला है, ये स्कीम आने वाला है, ठीक है, government ऐसे प्रोसेस करती है, ऐसे प्रोसेस करती है। तो उस टाइम, उस समय भी वही चीज़ हो रहा था new public administration में कि, कि universities में इसको पढ़ाना जाना चाहिए ताकि लोग जान सके कि कैसे हमारी government वर्क कर रही है ऐसे, ठीक है, government प्रोसेसर को समझ सके, ठीक है, और government प्रोसेस से लिंक कर सके ये चीज़ें। This remote, uh, this report became the basis of discussion for the wider issue of the role of public administration in solving and creating social awareness, ठीक है, मतलब यही है सैंपल जो मैंने अभी बोला वही चीज़ है। अब देखिए फिलाडेल्फिया कॉन्फ्रेंस में क्या था, है ना, The American Academy of Political and Social Science, ठीक है, ऑर्गेनाइज्ड ए कॉन्फ्रेंस, एक कॉन्फ्रेंस बुलाती है क्या फिलाडेल्फिया में दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी वन सेवन में, ठीक है, अंडर द चेयरमैनशिप। ये सब चीज़ या, याद रखना है आपको, जैसे कि जब आप आंसर लिखोगे तो पॉइंट्स क्या होगा आपका, यही सब चीज़ की 1967 में, दिसंबर 1967 में कॉन्फ्रेंस कहाँ, तो ये तो पॉइंट याद रहेगा फिलाडेल्फिया, तो यही पता चल ही जाएगा कि कॉन्फ्रेंस आपका फिलाडेल्फिया में बुलाया गया था, है ना। उसके बाद क्या है, किसके चेयरमैनशिप में, जेम्स सी चार्ल्स वॉर्थ के चेयरमैनशिप में, है ना। अब देखते हैं आगे, various views were expressed in the conference. Pub-, public administration was viewed as an academic discipline, है ना, as a field of exercise and as a profession. Some defined public administration, कुछ लोग public administration को कैसे डिफाइन कर रहे थे, ऐसे डिफाइन कर रहे थे कि जो public administration in the public administration, ठीक, पब्लिक इंटरेस्ट मतलब पब्लिक इंटरेस्ट में अगर एडमिनिस्ट्रेशन होता है तो उसी को हम public administration बोलते हैं। और कुछ इसको डिफाइन कर रहे थे कि ये एक गवर्नमेंटल एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, government किस तरह से पब्लिक को एडमिनिस्ट्रेट कर रही है उसी को है, ठीक है, कंट्री को कैसे चला रही है, ये सब स्टेट को कैसे चला रही है, उसी को बोलेंगे गवर्नमेंटल एडमिनिस्ट्रेशन। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, there was however no agreed, मतलब कि कोई भी एक एग्रीड डेफिनेशन नहीं आया था वहाँ पर, ठीक है। Yet it is significant as the Philadelphia conference could be credit with being a forerunner of Meadowbrook event, ठीक है, मतलब कि वहाँ के बाद जो मतलब कि एक, एक तरह से एक बोलते हैं ना कि कुछ एक चिंगारी टाइप का, ठीक है, तो मीनोब्रुक इवेंट के लिए वो एक तरह से चिंगारी का काम किया। तो मीनोब्रुक कॉन्फ्रेंस आपका 1968 में हुआ, ठीक है, जिस इसमें क्या है, Meadowbrook conference was held in 1968 at Meadowbrook Syracuse university में by the young scholar of public administration under the guidance of Dwight Waldo. It was this it was this academic get together, academic get together था which gave rise to what has come to be known as new public administration, ठीक है। और वहाँ पर जो बात हुआ वही जो उसके बारे में बताया गया तो उसी को मतलब एक तरह से New Public Administration बोला गया, ठीक है, known as new public administration administration. The basic objective of this conference was, इसका यहाँ का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था, to examine the way of making public administration responsive, ठीक है, मतलब बेसिक ऑब्जेक्टिव था ये कि जो Public Administration है उसको रिस्पॉन्सिव बनाया जाए to social concern and assume the role of a change agent in reforming the society, ठीक है। It was this conference which expressed very loudly and clearly the dissatisfaction with the state of this disciple of the discipline. It was the first one which sought to give a new image of public administration, ठीक है। वहाँ पर एक पहला था कि जहाँ पे आपका हाँ तो सॉरी हम कहाँ थे? It was the first one which sought to give a new image of public administration, ठीक है। वहाँ पर ऐसा पहला था कि जो एक public administration का जो नया रूप है, ठीक है, new public administration जो है, ठीक है, उसको वहाँ बताया गया। A subject actively concern with the problems of society, ठीक है, जहाँ पर बताया गया कि problems of society are full of reformist intention, ठीक है, मतलब एक होता है ना रिफॉर्म, रिफॉर्म, रिफॉर्मिस्ट इंटेंशन का यहाँ मतलब हो गया जैसे कुछ चेंजिंग लाने वाले जो होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर क्या बताया जाएगा कि सोसाइटी में ये प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम है ना, तो उससे कैसे न्यू जो public administration है, ये public administration जो है वो कैसे उसको सॉल्व कर सकती है, ठीक है, वही वहाँ पर बताया गया। Thus the new public administration emerged out, uh, of the discourse of this conference, ठीक है, ये कॉन्फ्रेंस है एक जो new public administration है वो बाहर निकला, मतलब बाहर निकलने का मतलब क्या है कि उस ज़्यादा मतलब कि उसके बारे में जाना गया ज़्यादा। अब यहाँ पर जो हमारा दो बुक था, पब्लिकेशन ऑफ बुक, ठीक है, of Frank Marin and Dwight Waldo, ठीक है, तो यहाँ पर दो बुक के बारे में बताया गया होगा, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे goal objectives of new public administration, ठीक है, कि जो गोल्स क्या है new public administration का, कि वो new public administration का ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव ही लिखा होगा तो आप लोग जहाँ भी कोई भी कहीं टॉपिक में लिखा हुआ रहता है ऑब्जेक्टिव ऑफ ये, तो वही होता है कि इसका गोल क्या है ना। अब रिलेवेंस का बात करेंगे तो रिलेवेंस में हमारा क्या लिखा हुआ है, रिलेवेंस में हमारा क्या दिया हुआ है उसको हम समझेंगे। आप इसको तो आप लिख ही लीजिएगा। रिलेवेंस में क्या है कि जो new public administration होगा ना वो रिलेवेंट होगा किससे, सोसाइटी से, है ना, कि सोसाइटी में जो चेंजेस लाने के लिए new public administration को बनाया गया है ना, तो ये किससे, सोसाइटी से रिलेवेंट होगा, मतलब कि सोशल लाइफ जो है उससे रिलेवेंट होगा, ये चीज़ है ना। यहाँ पर तो आप लोग यहाँ पर इसको पढ़ लीजिएगा, इसको आप लिख लीजिए, है ना, स्क्रीनशॉट कर सकते हैं आप। अब वैल्यूज़ में देखेंगे तो यहाँ पर ना वैल्यूज़ में जब अब देखेंगे हम new public administration पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, public administration. उसमें अगर हम वैल्यूज़ का बात करेंगे तो क्या वैल्यूज़ का बात करेंगे कि हम बात करेंगे वैल्यू जस्टिस का, है ना, फ्रीडम का, इक्वलिटी का, ह्यूमन एथिक्स का, ठीक है। तो ये सब जो वैल्यू है जो इस पे इसको क्या है कि ग्रेटर कंसर्न दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको जैसे कि फोर यहाँ पर आपको फोर पॉइंट पे मतलब अगर फोर लाइन पे देखेंगे आप, ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, made a plea for a greater concern with the value issues and sorry of justice, freedom, equality and human ethics, ठीक है। तो यहाँ पर आप आपको ये दिख गया, ठीक है। तो वैल्यूज़ में क्या लिख हमने पढ़ना है, ठीक है। अब सोशल इक्वलिटी का बात करेंगे, अगर new public administration पढ़ रहे हैं तो अगर सब चीज़ को हम सुधार रहे हैं तो एक सोशल इक्वलिटी को भी हम उसमें लेके चलेंगे कि जो इक्वलिटी सोशल सोसाइटी में सबको इक्वलिटी इक्वल होना चाहिए, है ना, ये चीज़ है।
अब चेंजेस, चेंजेस में क्या है कि अगर हमें जितने सारे अगर हमें वैल्यूज़ को देखना है, सोसाइटी को रिलेवेंट करना है, ठीक है। और अभी क्या था, इसके पहले हमें हमने क्या पढ़ा, इसके पहले हमने पढ़ा सोशल इक्वालिटी, है ना। तो ये सब चीज़ के लिए क्या करना पड़ेगा, जो Public Administration है उसको क्या करना पड़ेगा, चेंजेस उसमें लाना पड़ेगा। वही चीज़ को हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं ना। Public administration is generally concern to status quo oriented. The conference attempted to make discipline more relevant and social equality oriented through changes and innovation. वही बताया मैंने कि ये सब चीज़ करने के लिए किस किस किससे होगा, ये सब किससे होगा, कुछ चेंजेस और इनोवेशन से, ठीक है, हो गया। अब क्लाइंट ओरिएंटेड में क्या है इसको समझते हैं। In new public administration advocates a client focused purpose, ठीक है। It stresses not only on providing goods and services to the clients but also giving them a voice in how and when and what is to be provided, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है, मतलब कि उन आ, मतलब होता है ना कि जैसे डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी में सबको बोलने का अधिकार है, आप कुछ भी बोल सकते हो, है ना, कुछ भी बोल सकते हो, मतलब कि आप अपने आवाज़ government तक पहुंचा सकते हो। तो सिंपल यही चीज़ है यहाँ पर भी, है ना, क्लाइंट ओरिएंटेड होगा। अब क्या है कि कंक्लूजन को अब हम समझते हैं। कंक्लूजन में क्या है, जितने सारे मैंने पढ़ा है उसी का कंक्लूजन है। The new public administration that evolved in nineteen sixties in the aftermath of the Mean Minnowbrook Conference gave primacy to key concerns that had relevance during those time. It concerns, it certainly imparted new substance to the discipline. New public administration has seriously jolted the traditional concept, ठीक है, and has enriched the subject by imparting a larger perspective by linking it closely to the society, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या है कि जो New Public Administration का जो टॉपिक था, वो चैप्टर था, वो कंप्लीट हो गया। आप अब कमेंट में आप सेक्शन में बताओगे कि आपको नोट्स कैसा लगा, है ना। अगर कुछ और कुछ आपको पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं ना। तो आपको ये चीज़ को आपको नोट कर लेना है अपने अपने कॉपी में, ठीक है। आप पढ़ते जाओ और नोट करते जाओ तो वो सबसे बेस्ट होगा, है ना। तो इसके बाद हम टॉपिक जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो क्या होगा, hierarchy span of control and unity of command, जो कि Public Administration का थर्ड चैप्टर है, ठीक है, उसको हम देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे जो आपका एक, एक मैंने वीडियो अपलोड किया था प्लेटो, ठीक है, थ्योरी ऑफ जस्टिस, ठीक है, मतलब ऐसे करके जो वीडियो अपलोड हुआ था वो चीज़ है। तो अबर जो अब अबर वीडियो होगा उसके बाद उसमें क्या होगा कि प्लेटो का जो थ्योरी जस्टिस है, एजुकेशन है एंड क्या है आपका कॉम कम्युनिज्म है ना, तो वो तीनों को एक ही साथ एक ही नोट्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको बस यही करना है कि इस वीडियो को लाइक करिए जितना से हो सके और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पे बने रहें, और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then जय हिंद जय भारत।